Chemical bonding में बॉन्ड ऑर्डर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है और बॉन्ड ऑर्डर निकालने की एक सुपर ट्रिक आपको सिखाएंगे। मॉलिक्यूल को देखेंगे, मुस्कुराएंगे, तुरंत आंसर बता देंगे कितना बॉन्ड ऑर्डर आएगा। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करें। इससे पहले आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए। सपोज करिए ये नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन लिखे हैं, क्योंकि वन टू टेन है और इलेवन टू ट्वेंटी, टोटल ट्वेंटी तक ही पूछे जाते हैं ज़्यादातर। अगर नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन वन है तो एक चीज़ याद रखिएगा, टोटल ट्वेंटी है, यहाँ से हम बॉन्ड ऑर्डर निकालेंगे ट्रिक से। ये चौदह को जरा याद रखिएगा दिमाग में, फोर्टीन इलेक्ट्रॉन। जब चौदह इलेक्ट्रॉन होता है मॉलिक्यूल्स में तब बॉन्ड ऑर्डर थ्री आता है, राइट। अब ट्रिक को समझिएगा, जैसे जैसे नीचे चलिएगा पॉइंट फाइव कम करते चलिए और जीरो तक जाना है, बॉन्ड ऑर्डर आ जाएगा। थ्री में से कम करिए point five, two point five fifteen electron पर, फिर two, one point five, one point five और फिर जीरो, ट्वेंटी पर। अब जैसे जैसे फोर्टीन से आप चलेंगे इधर, वैसे वैसे फिर थ्री में से पॉइंट फाइव कम करते चलिए और तब तक कम करना है जब तक जीरो ना आ जाए। तो फिर थर्टीन पर टू पॉइंट फाइव, फिर टू, फिर वन पॉइंट फाइव, फिर वन, फिर पॉइंट फाइव और इसके बाद फिर क्या आ गया, जीरो। ठीक, अब ऊपर आइए, यहां पर होता है एक इलेक्ट्रॉन पर बॉन्ड ऑर्डर पॉइंट फाइव, फिर वन, फिर पॉइंट फाइव, फिर जीरो, फिर पॉइंट फाइव, फिर वन और फिर पॉइंट फाइव और फिर जीरो। तो ये ट्रिक को आप याद रखेंगे तो आपके बॉन्ड ऑर्डर के क्वेश्चन फटाफट निकलते चले जाएंगे। सपोज करिए कोई मॉलिक्यूल दे दिया और आपसे बॉन्ड ऑर्डर पूछ रहा है, इस ट्रिक को लगाते हैं। जैसे O2 है, O2 plus है, O2 minus है, डबल माइनस, इनमें बॉन्ड ऑर्डर निकालना है तो O2 में कितने इलेक्ट्रॉन है, बस इलेक्ट्रॉन काउंट कर लीजिए, सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन, तो सोलह इलेक्ट्रॉन पर बॉन्ड ऑर्डर कितना आएगा, देखिए टू, तो इसका बॉन्ड ऑर्डर आ गया टू। सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन था सोलह, एक चला गया पंद्रह, पंद्रह पर बॉन्ड ऑर्डर इसका भी आ गया टू पॉइंट फाइव। जब इसको देखिए सोलह इलेक्ट्रॉन था, दो इलेक्ट्रॉन और आ गया अट्ठारह इलेक्ट्रॉन, और अट्ठारह पे बॉन्ड ऑर्डर वन, ये भी आंसर आ गया। देखिए, और मान लीजिए O two minus होता, दूसरा क्वेश्चन, जैसे मान लीजिए एन टू है, एन टू प्लस है, एन टू सिंगल माइनस है, एन टू डबल माइनस है। अब इनमें बॉन्ड ऑर्डर निकालना है। एक नाइट्रोजन में सात, दो नाइट्रोजन है, चौदह इलेक्ट्रॉन होगा। चौदह पे बॉन्ड ऑर्डर थ्री है, कितना आ गया? थ्री। चौदह इलेक्ट्रॉन थे, एक चला गया तो कितना हो गया? तेरह हो गया। तेरह पर बॉन्ड ऑर्डर टू पॉइंट फाइव, तो इसका आ गया टू पॉइंट फाइव। चौदह थे, एक इलेक्ट्रॉन आ गया, पंद्रह हो गया, और पंद्रह पे बॉन्ड ऑर्डर फिर से अगेन टू पॉइंट फाइव लीजिए, और दो आ गए, चौदह थे, सिक्सटीन हो गए, सिक्सटीन पे बॉन्ड ऑर्डर टू आ गया, तो इसका बॉन्ड ऑर्डर टू आ गया। देखिए जैसे मान लीजिए अगर आपको सी एन का बॉन्ड ऑर्डर निकालना हो, सी एन माइनस का निकालना हो, तो कैसे निकालेंगे? कार्बन में सिक्स इलेक्ट्रॉन, नाइट्रोजन में सेवन इलेक्ट्रॉन, तो टोटल इलेक्ट्रॉन कितना हो गया? थर्टीन इलेक्ट्रॉन, और थर्टीन पे बॉन्ड ऑर्डर कितना आ गया? टू पॉइंट फाइव, तो साइनाइड का कितना हो गया? टू पॉइंट फाइव। अब तेरह थे, एक इलेक्ट्रॉन और आ गया, चौदह हो गया, चौदह पे बॉन्ड ऑर्डर फिर से कितना आ गया? थ्री आ गया। देखिए अब बच्चों अगर आपको बॉन्ड ऑर्डर निकालने आ गया तो इससे बड़ा फायदा एक ये हो जाएगा कि ये बॉन्ड ऑर्डर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है बॉन्ड स्ट्रेंथ के, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है बॉन्ड एनर्जी के, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है बॉन्ड लेंथ के, और ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है स्टेबिलिटी ऑफ मॉलिक्यूल के। लीजिए ये सारे के सारे क्वेश्चंस बॉन्ड ऑर्डर से ही रिलेटेड हैं। जैसे मान लीजिए कल की तारीख में आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि हमारे पास कंपाउंड हैं या मॉलिक्यूल्स है O two plus, O two single minus और ओ टू डबल माइनस, इनका बॉन्ड ऑर्डर निकालना है, तो बॉन्ड ऑर्डर निकालेंगे तो हम इनका निकाल लेंगे बॉन्ड स्ट्रेंथ। तो ये हो गया सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन, सिक्सटीन में से एक चला गया तो उधर तो निकाले ही हैं, ओ टू प्लस का कितना आ रहा था टू पॉइंट फाइव, तो इसका आ गया two point five. O two minus का कितना आ रहा था, ओ टू माइनस का नहीं निकाला गया, कोई बात नहीं है, तो सोलह एक सत्रह इलेक्ट्रॉन, सत्रह पे बॉन्ड ऑर्डर वन पॉइंट फाइव तुरंत निकल जाएगा, और अट्ठारह हो गया, अट्ठारह पे बॉन्ड ऑर्डर कितना होता है, वन होता है। अब अगर बॉन्ड ऑर्डर ज़्यादा होगा तो बॉन्ड स्ट्रेंथ ज़्यादा होगा, तो सबसे ज़्यादा और inversely proportional to bond length, ठीक। तो सबसे स्टेबल मॉलिक्यूल इसमें कौन सा होगा, सबसे स्टेबल होगा ओ टू प्लस, इसके बाद ओ टू माइनस, इसके बाद ओ टू डबल माइनस। लीजिए ये स्टेबिलिटी का ऑर्डर आ गया, क्योंकि अगर बॉन्ड ऑर्डर ज़्यादा तो मॉलिक्यूल की स्टेबिलिटी भी ज़्यादा आएगी, ये बात पक्का है, ये समझ लीजिएगा। अब जैसे कुछ मॉलिक्यूल और ले लेते हैं, एक हमारे पास है N O एक है NO माइनस और एक है NO प्लस। इनमें निकालते हैं स्टेबिलिटी मॉलिक्यूल की किसकी ज़्यादा है। तो सबसे पहले बॉन्ड ऑर्डर निकालना पड़ेगा, क्योंकि जब आप बॉन्ड ऑर्डर निकालेंगे तभी आप मॉलिक्यूल की स्टेबिलिटी को डिसाइड कर पाएंगे। तो आइए निकाल लेते हैं। नाइट्रोजन में सेवन इलेक्ट्रॉन, ऑक्सीजन में एट इलेक्ट्रॉन, तो कितना हो गया फिफ्टीन इलेक्ट्रॉन। और फिफ्टीन इलेक्ट्रॉन पे भैया बॉन्ड ऑर्डर कितना है टू पॉइंट फाइव, तो इसका बॉन्ड ऑर्डर आ गया टू पॉइंट फाइव। आइए फिफ्टीन इलेक्ट्रॉन इसमें हो गया, फिर एक और आ गया सिक्सटीन इलेक्ट्रॉन, सिक्सटीन पे बॉन्ड ऑर्डर टू। यहाँ पर आइए फिफ्टीन इलेक्ट्रॉन था, एक चला गया फोर्टीन इलेक्ट्रॉन, फोर्टीन पे बॉन्ड ऑर्डर थ्री। अब बॉन्ड ऑर्डर ज़्यादा तो स्टेबिलिटी ज़्यादा, तो सबसे ज़्यादा स्टेबल मॉलिक्यूल इसमें से कौन सा है? सबसे ज़्यादा स्टेबल यहाँ पर बन रहा है NO प्लस, इधर लिख दे रहे हैं, इसके बाद NO, इसके बाद NO माइनस लीजिए, क्योंकि बॉन्ड ऑर्डर ज़्यादा तो फिर मॉलिक्यूल की स्टेबिलिटी ज़्यादा, और स्टेबिलिटी ज़्यादा तो बॉन्ड एनर्जी ज़्यादा। तो जो आज के वीडियो में आपने देखा कि कैसे निकालते हैं बॉन्ड ऑर्डर शॉर्ट ट्रिक से। बड़ी बात है, शॉर्ट ट्रिक है, शॉर्ट ट्रिक लगाएंगे तुरंत आंसर पाएंगे, क्योंकि कंपटीशन के एग्जाम में समय कम होता है। कंपटीशन के एग्जाम में अगर आप टाइम को बचा ले जा रहे हैं तो वही सबसे बड़ी आपकी कमाई है, क्योंकि अगर किसी क्वेश्चन से आप समय को बताएंगे तो उसी क्वेश्चन को आप किसी दूसरे में अप्लाई कर पाएंगे, फिजिक्स में अप्लाई कर पाएंगे, बायो में अप्लाई कर पाएंगे या मैथमेटिक्स में अप्लाई कर पाएंगे, क्योंकि आपको समय को बचाना है। तो अगर ये सब ट्रिक्स अगर आपके पास रहेंगे तो आप बहुत आसानी से क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे, चाहे नीट का एग्जाम हो चाहे जेई का एग्जाम हो। इसी के साथ आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन प्रेस कर दीजिए और एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए। फिर आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।